तो hello friends, welcome back to my channel. और फ्रेंड, जैसा कि आपको पता है कि RGPV ने कल ही जो सेकेंड सेमेस्टर रेगुलर जो आपका ब्रांच है, रेगुलर स्टूडेंट जो है उनका Result पब्लिश किया है। साथ ही साथ जिनका 3rd Semester में बैक लगा था, जिन्होंने बैक का एग्जामिनेशन दिया था, उसका भी Result RGPV ने पब्लिश किया है। तो हमारे चैनल के माध्यम से सारी चीज़ें ऑलरेडी बता दी गई हैं। और जो एक्सपेक्टेड डेट मैंने रखा था कि 15 सितंबर के आसपास आपका Result पब्लिश किया जाएगा, वो एक्सपेक्टेड डेट हमारा हर बार सक्सेसफुल हो रहा है फ्रेंड। आप इस बात को मान के चलिए तो कहीं ना कहीं आपके एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से, आपके नॉलेज पॉइंट ऑफ व्यू से, आपके यूनिवर्सिटी पॉइंट ऑफ व्यू से हमारा जो चैनल है बेस्ट से बेस्ट साबित हो रहा है फ्रेंड। इस बात को आप मान के चलिए। कई बार एक्सपेक्टेशन जो भी लगाया जा रहा है वो कहीं ना कहीं सही जगह पे लग रहा है, इस बात को आप मान के चलिए। और अगर थोड़ा बहुत भी डाउट आपको है तो आप प्रीवियस वीडियो को देख सकते हैं, सारी चीज़ें वहाँ पे क्लियर हो जाएगी। और काफ़ी इंपॉर्टेंट बातों को हम करने वाले हैं आज की वीडियो सीरीज़ में, वो भी 3rd Semester के रिगार्डिंग। और देखिए Result कैसा आया कैसा नहीं आया वो आप पे डिपेंड करता है। और कई बार यूनिवर्सिटी पे भी हम दोष डाल देते हैं कि सर यूनिवर्सिटी ऐसा है वैसा है। यूनिवर्सिटी में कुछ कमियां हैं, कुछ खामियां हैं, इस बात से झुटलाया नहीं जा सकता। लेकिन कहीं ना कहीं चीज़ें ये हैं, अब मान लीजिए कि बैक लग गया, अब उसको लेके रो तो नहीं सकते हम, हमेशा डिप्रेशन में तो नहीं रह सकते कि हाँ यार मेरा बैक लग गया उसका क्लियर हो गया। थोड़ा सा परेशानी, थोड़ा सा दिक्कत इंसान को होता है, लेकिन आप कर क्या सकते हैं, ना आपके हाथ में कुछ है ना हमारे हाथ में कुछ है। तो हमारे हाथ में क्या है, हमारे हाथ में ये है कि हम और भी बेहतर तरीके से पढ़ें, अपने सेमेस्टर को बेहतरीन बनाएं और जो भी हमारा बैक लगा है कोशिश ये करें कि उस पर थोड़ा सा ज़्यादा फोकस किया जाए ताकि बैक का पेपर हमारा निकल जाए। करंट सेमेस्टर का पेपर फंसे फंसे उससे कोई प्रॉब्लम नहीं है, लेकिन आपका बैक का पेपर निकलना चाहिए क्योंकि मर्सी अटेम्प्ट आपको नहीं देना है, इस बात को आप मान के चलिए। और कई बार स्टूडेंट ऐसे होंगे जिन्होंने मैथमेटिक्स 2 जो है उसका मर्सी पेपर दिया होगा और उनका नहीं निकला होगा, तो ये भी चीज़ें हैं। तो कहीं ना कहीं उनके अंदर वो कमियां हैं, वो खामियां हैं जिनको शायद उन्होंने उन चीज़ों को दूर नहीं किया। और अगर आप उन कमियों को, खामियों को देख के उसको ठीक कर लेते हैं सही समय पे, तो वो आपके लिए बेस्ट साबित होता है, इस बात को आप मान के चलिए। क्लियर? तो वो आप पे डिपेंड करता है। तो इसीलिए मैं आपको हमेशा से ही गाइड करता हूं कि लास्ट समय का इंतजार आप मत कीजिए, शुरू से ही अपने पढ़ाई को स्टार्ट कीजिए। इसीलिए मैंने 3rd Semester में आपको कोई चांस नहीं दिया। कंप्लीट वीडियो सीरीज हमारे चैनल पे अवेलेबल है, सारे सब्जेक्ट ऑलमोस्ट क्लियर होने ही वाले हैं, ऑलमोस्ट 100% सिलेबस हमारे चैनल पे कंप्लीट होने वाला है सीएस ब्रांच का। तो आपको तो कुछ बोलने का चांस बनता ही नहीं है। अगर आपने पढ़ा है तो आप बेहतर कर सकते हैं, नहीं पढ़ा है तो आप बेहतर नहीं कर सकते। थोड़ा सा चांस है कि हाँ कर सकते हैं क्योंकि यूनिवर्सिटी है, कुछ भी हो सकता है। लेकिन अगर आप पढ़ेंगे तो ही आप बेहतर करेंगे, क्योंकि नॉलेज पॉइंट ऑफ व्यू से भी हमारे लिए ज़रूरी है कि हम नॉलेज को थोड़ा सा गेन करें। पेपर तो क्लियर होता रहेगा, वो अलग चीज़ है, लेकिन नॉलेज का होना भी बहुत ज़रूरी है हमारे लिए। इसीलिए मैंने data structure, digital system, discrete mathematics, object oriented programming, एनर्जी एनवायरमेंटल इंजीनियरिंग, सारे वीडियो सीरीज ऑलरेडी स्टार्ट कर रखे हैं, ऑलरेडी कंप्लीटेड है, दो चार वीडियो सीरीज ऑलरेडी खत्म हो चुके हैं। और जो आपका मैथमेटिक्स थर्ड है, जो अलग ब्रांच के स्टूडेंट है, तो मैथमेटिक्स थर्ड तो ऑलरेडी हमारे चैनल पे पढ़ाया जा चुका है, तो आप उन वीडियोस को देखिए ना, सारी चीज़ें फ्री ऑफ कॉस्ट आपको लिए अवेलेबल कराई गई हैं। लेकिन आपके लिए सबसे बड़ी कमी यहाँ पे मैं आप देखता हूँ कि स्टूडेंट ना ही वीडियो देखते हैं, ना ही वीडियो पर रिस्पॉन्स करते हैं, और बस उन्हें चाहिए कि ये कि लास्ट टाइम में कुछ ऐसा चीज़ें बता दी जाए जिनसे वो पास कर सकें। तो कहीं ना कहीं ये थोड़ा सा प्रॉब्लम क्रिएट करता है आपके लिए भी, मेरे लिए भी, क्योंकि हर बार एक्सपेक्टेशन, हर बार जो एनालिसिस है वो हर बार क्लियर नहीं होता, हर बार हंड्रेड परसेंट सही नहीं होता, कुछ कुछ चीज़ें सही होती हैं। तो उसके मद्देनज़र ये है कि जो भी नोट्स हमने तैयार किया है 3rd Semester के रिगार्डिंग, बहुत सारे स्टूडेंट ने उन्हें एक्सेस किया है। अगर आपको लगे कि हाँ आपको एक्सेस करना चाहिए, देखिए एक्सेस करने के एक फ़ायदे मैं बता दूं सबसे पहले, पहला ये कि आपके पास टाइम का बचत होगा। आप जो टाइम अपने नोट्स को बनाने में लगाएंगे, जो टाइम क्वेश्चन को एनालाइज करने में लगाएंगे, वो टाइम आपको यहाँ पे मिलेगा कि क्वेश्चन को ऑलरेडी एनालाइज किया हुआ है, ऑलरेडी उसके सॉल्यूशन को तैयार किया गया है, सारी चीज़ों को पावर पॉइंट पे अच्छी तरीके से लिखा गया है और उसमें कोई दिक्कत परेशानी आपको नहीं है। और काफ़ी छोटे-छोटे और बेहतरीन बेहतरीन आंसर इसलिए लिखा गया है ताकि कम से कम आप उतने चीज़ों को याद कर लेंगे ना तो आपके लिए बेहतर होगा। क्लियर? यानी कुछ ना लिखने से बेहतर है कि कुछ लिख के आप एग्जामिनेशन में आए। इसी पॉइंट ऑफ व्यू से हमने उन सारे नोट्स को तैयार किए हैं और बहुत सारे स्टूडेंट ने उन्हें एक्सेस भी किया है। और जिनका बैक लगा है वो बैक की तैयारी में लग जाएं अभी से, अभी से, आज से, इसी वक्त से लग जाएं, क्योंकि कहीं ना कहीं अगर आप बाद में मेहनत करेंगे तब भी उतना ही मेहनत लगेगा, पहले मेहनत करेंगे तो उतना ही मेहनत लगेगा। तो ये चीज़ें हैं। तो जो भी नोट्स है 3rd Semester का वो मैंने ऑलरेडी बता रखा है। अगर आपको इच्छा हो लेने का तो आप ले लीजिए, कोई दिक्कत नहीं है। अदरवाइज सारे वीडियोस जो हैं वो बने हुए हैं, प्लेलिस्ट बना हुआ है, आप उन वीडियोस को भी देख के स्क्रीनशॉट लेके अपने नोट्स को बना सकते हैं उसके माध्यम से। वही चीज़ें हैं, वही सारी चीज़ें हैं। तो जो आपका, आ, हमारा जो सब्जेक्ट है वो है आपका डेटा स्ट्रक्चर 3rd Semester के लिए। डाटा स्ट्रक्चर के बाद आपका है digital system, clear? Digital system, digital system के बाद हमने रखा है discrete structure, clear? Discrete structure के बाद जो हमारा अगला सब्जेक्ट है वो है आपका डबल ओपीएम, और लास्ट जो सब्जेक्ट है वो है आपका ट्रिपल ई। और इन सारे सब्जेक्ट के लिए जो हमने नोट्स को ये दाम को फिक्स किया है फ्रेंड, वो मात्र सिक्स फिफ्टी रुपीज़ रखा है फ्रेंड, जो कि मात्र सिक्स फिफ्टी रुपीज़ यानी छः सौ पचास रुपये कहीं ना कहीं आप हज़ारों लाखों रुपए अपने कॉलेज के पढ़ाई में वेस्ट कर रहे हैं, इस बात को आप मान के चलिए, और आप उस चीज़ का फ़ायदा नहीं उठा रहे हैं। एक बार आप यहाँ पर भी इन्वेस्ट करके देखिए इन चीज़ों को, आपके लिए फ़ायदेमंद ज़रूर साबित होगा, आप इस बात को मान के चलिए। हाँ, ऐसा नहीं कि नोट्स को एक्सेस कर लेना है, एक्सेस करके रख देना है, आपको उसको पढ़ना है। और जो भी बीच-बीच में, अ, कंटेंट आएगा, जो भी कंटेंट नया होगा, वो उसका नोट्स मैं ऑलरेडी इसके, अ, साथ ही उसको इंक्लूड कर दूंगा, आप, आपको एक्सेस करा दिया जाएगा, कोई दिक्कत परेशानी आपको नहीं होगी।
तो अगर कोई स्टूडेंट है जिन्हें एक्सेस करना है तो वो कर सकते हैं, अदरवाइज़ जिनको एक्सेस नहीं करना किसी कारणवश वो एक्सेस नहीं कर पाते तो वो डायरेक्टली वीडियो देख सकते हैं, वहाँ से सारी चीज़ें आपको अवेलेबल मिल जाएंगी, वहाँ से आप नोट्स बना सकते हैं। और एक्सेस करने का प्रोसीजर वही है, टेलीग्राम ग्रुप का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, आप टेलीग्राम ग्रुप में जुड़ जाइए, डायरेक्टली वहाँ से मुझसे कॉन्टैक्ट कीजिए, कॉन्टैक्ट के माध्यम से डायरेक्टली जैसे ही आप पेमेंट करेंगे आपको चीज़ें प्रोवाइड करा दी जाएंगी। तो मैंने पहले भी कहा, अब भी कह रहा हूँ कि अगर आपको लेने का मन है तभी आप लीजिए, अदरवाइज़ कोई दिक्कत नहीं है, वो आप पे डिपेंड करता है, आप खुद से मेहनत कीजिए, अगर खुद से मेहनत करेंगे तो और भी बेहतर आपके लिए होगा। हाँ, थोड़ा सा वक्त लगेगा आपका, इस बात को मैं मानता हूँ, लेकिन चीज़ें आप अपने स्तर पर एनालाइज करेंगे, लेकिन आप एक अपने स्तर पर एनालाइज करेंगे, एक दूसरे के द्वारा एनालाइज किया गया है जिसके पास उस चीज़ का एक्सपीरियंस है तो वो आपसे बेहतर एनालाइज कर सकता है, इस बात को आप मान के चलिए। तो ये सारी चीज़ें हैं और डिमोटिवेट नहीं होना है, बैक लगा नहीं लगा उससे आपको ज़्यादा सोचने की ज़रूरत नहीं है। पढ़िए, क्या है पेपर है, निकलेगा क्यों नहीं निकलेगा भाई, अगर आप जी जी जान लगा के पढ़ेंगे तो बिल्कुल आपका पेपर निकलेगा। तो बहुत सारे स्टूडेंट का पेपर निकला है, मर्सी अटैम्प्ट था उनका भी पेपर निकला है, तो कहीं ऐसे नहीं है कि पेपर आपका नहीं निकलेगा, बस डिमोटिवेट नहीं होना है, जी जान लगा के मेहनत करनी है। कोई दिक्कत कोई परेशानी आपको आता है डायरेक्टली टेलीग्राम के माध्यम से मुझसे कॉन्टैक्ट कर सकते हैं, सारी चीज़ें प्रोवाइड करा दी जाएंगी। और इंस्टाग्राम के माध्यम से भी आप डायरेक्टली मुझसे कॉन्टैक्ट कर सकते हैं, हर एक मैसेज का मैं रिप्लाई देता हूँ, कोई दिक्कत परेशानी आपको नहीं होगी। मिलते हैं फ्रेंड्स ऐसे इंटरेस्टिंग वीडियो के साथ, तब तक के लिए thank you.